सीन स्टार्ट होता है एक गांव से, एक गांव जहां स्वीजिन रहती थी, डार्कनेस की इकलौती बेस्ट फ्रेंड रहती थी। वैसे ये सब डार्कनेस याद कर रहा था, अपने पास्ट को, अपने बेस्ट फ्रेंड को वो भूला जो नहीं था। स्वीजिन जिस दिन को डर रही थी वो दिन अब आ चुका था। पैलेस में स्वीजिन को ले जाने के लिए अब रॉयल पैलेस का यूंच जो आ चुका था। स्वीजिन पैलेस में जाना नहीं चाहती थी, वो तो एक फ्री स्पिरिट थी जो कि अपनी जिंदगी को डार्कनेस के साथ जीना चाहती थी। पर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था, क्योंकि फेट जो लिख दिया था वो कैसे टाला जा सकता था। स्वीजिन यूंच से बचने की पूरी कोशिश करती है और इस प्रोसेस में वो यूंच को अपना दुश्मन ही बना लेती है। यूंच ने तो अब स्वीजिन को मारने का ऑर्डर भी दे दिया था और इस बात से डार्कनेस बेखबर था। डार्कनेस की बेस्ट फ्रेंड मरने वाली है और खुद डार्कनेस स्वीजिन का जंगल में इंतजार कर रहा है। बेचारे डार्कनेस को कहाँ पता था कि उसकी स्वीजिन अब जंगल में कभी नहीं आने वाली है। सीन शिफ्ट होता है गांव में, जहां स्वीजिन का लाइफलेस बॉडी पड़ा हुआ था। यूंच का ऑर्डर फुलफिल हो चुका था। स्वीजिन के बॉडी के चारों तरफ अब गांव के लोग जमा होने लगे थे। कई लोगों के कई बातें अब उभर के आने लगे थे। My Lord, आपको पता है ना, वो लड़की जो भी की थी अपनी मर्जी पे की थी, उसके साथ हमारा कोई लेन देन नहीं है, हमें प्लीज छोड़ दीजिए, यहाँ से जाने दीजिए, बोल के गांव वाले यूंच से माफी मांगने लगते हैं। पर यूंच तो गांव वालों के ऐसे एक्शन से सरप्राइज था। जो लड़की उनके गांव में ही रहती थी, उनके बीवी बच्चों के साथ पली बढ़ी थी, गांव वालों ने उसी लड़की को दो पलों में पराया कर दिया, अपने फायदे के लिए उसके साथ सारे रिश्ते तोड़ दिया। तभी यूंच देखता है कि स्वीजिन अब भी थोड़ा थोड़ा सांस ले रही है, मतलब वो अभी तक जिंदा है। इसलिए अपने सबॉर्डिनेट को वो तुरंत कमांड देता है, कमांड की वो स्वीजिन के सर को ही धड़ से अलग कर दे, गांव वालों के लिए वो एक एग्जाम्पल सेट कर दे। यूंच के ऑर्डर अनुसार वहाँ सर जरूर कटता है, पर स्वीजिन का नहीं बल्कि यूंच के सबॉर्डिनेट का सर कटता है। दो पलों में ही वहाँ कुछ अजीब सा हो गया था। जैसे ही यूंच का सबॉर्डिनेट तलवार उठा के स्वीजिन का सर काटने की कोशिश करता है, वहाँ डार्कनेस आ जाता है और स्वीजिन को रेस्क्यू करके वो यूंच के सबॉर्डिनेट को दो टुकड़ों में बांट देता है। चारों तरफ अब एक मेनेसिंग ऑरा रिलीज होने लगा था। एक काला कलूटा जीव उनके बीच जो आ गया था और वो बहुत भयानक लग रहा था। वो क्या है, मार दो उसे, बोल के यूंच अपना कमांड देता है, पर उसके कमांड कंप्लीट होने से पहले ही उसके सबॉर्डिनेट्स एक एक करके मरने लगते हैं और उनको मारने वाला और कोई नहीं बल्कि डार्कनेस होता है। राक्षस, ये एक राक्षस है, बोल के सब लोग इधर उधर भागने लगते हैं। अपनी जान बचाने के लिए चारों तरफ वो फैलने लगते हैं। पर डार्कनेस तो बहुत गुस्से में था, वो कहाँ किसी को एस्केप होने के लिए देने वाला था। कहाँ जाओगे तुम सब लोग, बचने की कोशिश भी मत करना, बोल के डार्कनेस एक एक करके सबको मारने लगता है, मैसेकर करने लगता है, स्वीजिन का बदला लेने लगता है। भागो भागो, अपनी जान बचाने के लिए भागो, अरे हमें कोई तो बचा लो, बोल के गांव के लोग इधर उधर भाग रहे थे, पर वो डार्कनेस से बच नहीं पा रहे थे। डार्कनेस तो सबको सूली में चढ़ा रहा था, गांव में तो वो खून की नदी ले आया था।
ये सब देख यूंच की अब फट चुकी थी। उसके शरीर से तो अब आत्मा उड़ने लगी थी। घबराहट के मारे वो गिर जाता है और अपने कपड़ों को ही गीला कर देता है, यूरिनेट कर देता है। रुक रुक जाओ, मुझे छोड़ दो, जाने दो मुझे, तुम्हें जो चाहिए मैं वो दूंगा, सोने जवाहरात से मैं तुम्हें तोल दूंगा, प्लीज मुझे जाने दो। बोल के यूंच अब गिड़गिड़ाने लगा था, अपनी जान की भीख मांगने लगा था। पर डार्कनेस उसे कहाँ माफ करने वाला था। दुनिया में जो एक इंसान उसे सबसे प्यारी थी, यूंच ने उसे ही उससे छीनने की कोशिश किया था और इसके लिए माफी नहीं मिल सकता था। देखते ही देखते डार्कनेस यूंच को जकड़ लेता है और उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। रिवेंज लेने के बाद वो स्वीजिन के पास आता है। स्वीजिन अब भी अनकॉन्शियस थी, मौत से जूझ रही थी और स्वीजिन की ऐसी हालत देख डार्कनेस फुट फुट के रोने लगता है। रुक जाओ स्वीजिन, रुक जाओ, मुझे तुम छोड़ के मत जाओ, देखो मैंने तुम्हारा बदला भी ले लिया, प्लीज प्लीज वापस आ जाओ। बोल के डार्कनेस चीखने लगता है, चिल्लाने लगता है और तभी कुछ अजीब सा होता है। कहीं से एक मेनेसिंग ऑरा रिलीज होने लगता है। पेड़ पौधे शांत हो जाते हैं, अपने कलर चेंज करने लगते हैं और अचानक रोते हुए डार्कनेस के सामने एक ब्लैक कलर का स्क्रीन आ जाता है। डार्कनेस अपने जिंदगी में ऐसा कुछ कभी नहीं देखा था। एक ब्लैक कलर का स्क्रीन हवा में लेविटेट कर रहा था और वो कुछ डार्कनेस को बताने की कोशिश कर रहा था। अलर्ट अलर्ट, सिस्टम एक्टिवेटेड, अब तुम एरा चेंज कर सकते हो स्पिरिचुअल पावर को एक्टिवेट करने के लिए। बोल के डार्कनेस के सामने एक अजीब सा स्क्रीन नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन देने लगता है। बेचारा डार्कनेस कुछ नहीं जानता था, उसे तो बस अपनी स्वीजिन चाहिए था। क्या क्या इससे मेरी स्वीजिन वापस आ जाएगी? अगर अगर ये हो सकता है तो मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। बोल के डार्कनेस अपना कमांड दे ही देता है। एक्टिवेट बोल के उस सिस्टम को एक्टिवेट कर ही देता है। अब सिस्टम डार्कनेस के सामने उसका स्टेटस दिखाने लगता है। सिस्टम एक्टिवेटेड, नाम darkness, race none, innate talent departed soul. मतलब अब डार्कनेस जिसको भी मारेगा या फिर उसके आसपास जितने भी लोग मरेंगे वो सब उसके लिए इवोल्यूशन पॉइंट्स बन जाएंगे। उन इवोल्यूशन पॉइंट से अब डार्कनेस स्किल परचेज कर सकता है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो मेरी बस स्वीजिन चाहिए। बोल के डार्कनेस अपना पहला स्किल बाय करता है। दस हजार इवोल्यूशन पॉइंट्स खर्च करके वो एब्सोल्यूट रिकवरी बाय करता है। ये दस हजार इवोल्यूशन पॉइंट्स उसे इंसानों के मर्डर करने से मिला था, रिसेंट मैसेकर से मिला था और वो बिना सोचे समझे स्वीजिन को रिकवर करने के लिए डार्कनेस यूज कर लिया था। सोचो डार्कनेस स्वीजिन को कितना चाहता होगा कि वो स्वीजिन के लिए इतना कुछ कर रहा था। डार्कनेस का न्यू स्किल जैसे ही एक्टिवेट होता है स्वीजिन रिकवर होने लगती है और जैसे ही स्वीजिन रिकवर होती है डार्कनेस उसे लिपट जाता है और फूट फूट के रोने लगता है। मेरी स्वीजिन, तुम मुझे छोड़ के और कभी मत जाना, तुम्हारे बिना मैं बहुत अकेला हो गया था। बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हें छोड़ के और कभी नहीं जाऊंगी। बोल के डार्कनेस और स्वीजिन एक दूसरे को दिलासा देते हैं, पर हमेशा खुशी बरकरार नहीं रहता। दुख का साया हमेशा किसी न किसी पे मंडराता ही रहता है और अब वो दुख डार्कनेस पे गिरता है।
जिस स्वीजिन के लिए वो इतना कुछ किया था, इतना बलिदान दिया था, इतना बदल गया था, वही स्वीजिन आगे चल के उसे मारने की कोशिश करती है। तुम्हें मैं खत्म कर दूंगी डार्कनेस बोल के स्वीजिन तो अब डार्कनेस के खिलाफ वॉर छेड़ देती है। ये सब आखिर क्यों हुआ था? क्या आगे चल के स्वीजिन को कोई मैनिपुलेट किया था? स्वीजिन आखिर इतना क्यों बदल गई? डार्कनेस को छोड़ के वो इंसानों को क्यों चुनी? क्या वो किसी के प्यार में पड़ गई या पैसों और रुतबा का उस पर लालच आ गया?